नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित स्वागत करता हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल हम सब की सोच में। दोस्तों, जानते हैं कि एक यूट्यूबर जो होते हैं काफ़ी मेहनत मशक्क़त के साथ अपनी वीडियोस बनाते हैं ताकि लोग उसे देखें और उसे प्यार दुलार दे, क्योंकि यूट्यूबर का सपना होता है कि उसका एक फेस वैल्यू बने और जीवन में आगे बढ़े, और वो अपना कंटेंट क्रिएट करता है, काफ़ी मेहनत और मशक्क़त के साथ बनाता है। आज एक ऐसे ही शख्स से मिलाने वाला है जो टेक वीडियो से रिलेटेड चीज़ बनाते हैं, जिनका नाम बाबू रोहित छोटू जी हैं। सबसे पहले मैं आपका अपने चैनल हम सबकी सोच में आपका स्वागत करता हूँ।
मैं भी स्वागत करता हूँ हम सबकी सोच यूट्यूब चैनल देखने वालों को बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके चैनल को।
रोहित जी, ये बताइए कि आपका जो यूट्यूब सफ़र है कब से शुरुआत हुआ था?
ये मेरा सफ़र शुरुआत हुआ 2017 में। मैं दीदी का मोबाइल लेके स्क्रॉल कर रहा था, यूट्यूब देख रहा था, तो उस समय हमारे धर्मेंद्र सर का my smart support Dharmendra sir का वीडियो मेरे सामने आया। मैं उन्हीं का वीडियो देख के और अपना यूट्यूब चैनल ओपन किया।
अपने यूट्यूब चैनल ओपन किया तो मतलब कि शुरुआत में जब यूट्यूब का जो सफ़र होता है काफ़ी स्ट्रगल भरा होता है, काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, काफ़ी एडिट करना पड़ता है, तो फिर आप आपके मतलब आप कहाँ कहाँ से कंटेंट लाते थे, फिर कहाँ कहाँ से मतलब ये वीडियो एडिट करते थे?
मैं अपने मोबाइल से काइन मास्टर से अपना वीडियो एडिट करता हूँ और ओपन कैमरा से अपना वीडियो शूट करता हूँ। कभी कभी मैं तो अपना अभी वीडियो जो बना रहा हूँ अभी फ़िलहाल वो मैं ए टू जेड जो होता है ऐप, उसी से मैं अपना वीडियो बना रहा हूँ।
मतलब अभी तक बताइए कि अभी तक आपके चैनल जितना अभी तक ग्रो किया है, काफ़ी मेहनत लगी है, तो इसके पीछे कितना स्ट्रगल है अभी तक?
बहुत मैं मेहनत किया हूँ। मैं अपने दोस्तों से ही बोलता था कि भाई मेरा वीडियो अपना यूट्यूब पे वीडियो बना रहा हूँ, थोड़ा सब्सक्राइब कर लो। वो लोग भी मुझे बहुत सपोर्ट किए हैं और ये जो अभी मैं वीडियो बनाता हूँ तो मेरा वैल्यू बहुत अच्छा है।
वैल्यू अच्छा, मतलब आपके अभी चैनल पर कितने सब्सक्राइबर हैं?
अभी मेरे चैनल पर सब्सक्राइबर सोलह हज़ार पाँच सौ है।
मतलब हम ये पूछना चाहते हैं कि आप किसको देख के सबसे ज़्यादा आगे बढ़ रहे हैं, किस किस टेक चैनल को देख के आप इंस्पायर हुए और किस टेक चैनल को देख के उनके जैसा बनने का सोचा?
मैं तो अभी फारूक सर जो है सिवान ज़िले के अपने, जिनका अभी एक लाख दस सौ सब्सक्राइबर है, मैं फारूक सर का वीडियो देख कर अभी इंस्पायर हुआ है, उन्हीं को अभी फॉलो कर रहा हूँ।
उन्हीं को आप फॉलो करते हैं।
जी जी।
दोस्तों जैसे कि जानते हैं कि अगर आप गांव से बिलोंग करते हैं, अक्सर देखा जाता है कि जो भी यूट्यूबर होते हैं, यूट्यूब चैनल बनाते हैं तो काफ़ी समय लगता है बना बना बनाया जाता है। फिर बहुत सारे लोग डीमोटिवेट करते हैं, कहते हैं कि ये कि तुम तुम फालतू का काम क्या कर रहे हो। जो लोग बोलते हैं कि तुम ये फालतू का काम यूट्यूब पर दे रहे हो, पढ़ाई पर दो, ये करो वो करो, बहुत सारे मतलब डीमोटिवेट मतलब आपको डिमोरलाइज करते हैं। तो क्या कभी आपके साथ ऐसा भी हुआ?
जी जी, मेरे साथ ऐसा बिल्कुल हुआ है। मेरे गांव वाले बोलते हैं ये फालतू का बना रहा है, लेकिन सबसे ज़्यादा मेरे पिता के इसमें अहम भूमिका है। मेरे पिताजी बोलते हैं कोई भी कोई कुछ बोले उस पर ध्यान मत दो, अपना बेटा तू अपना कंटेंट पर ध्यान दो। मेरे माता और पिता मुझे पूरा फुल सपोर्ट करते हैं वीडियो बनाने में।
दोस्तों, अगर हमें जब बड़ा, हम जब बड़ा बनते हैं तो हमारे माता पिता का काफ़ी अहम रोल होता है, तब जाकर हम आगे बढ़ते हैं। क्योंकि जो दोस्तों अगर हम कोई भी काम करते हैं, अगर कोई भी हमको कंटेंट अच्छा लगता है कि हम चलो इसे अपने कंटेंट पर काम करें और मैं इसे कंटेंट को आगे बढ़ाना चाहता तो दोस्तों ज़रूर डीमोटिवेट करने वाले ज़रूर पर्सन आते हैं आते हैं। लेकिन जब वही जो जो इंसान डीमोटिवेट करते हैं और वही इंसान आगे बढ़ जाता है, स्टार बन जाता है, तो लो वही लोग आ, आकर पूछते हैं। वैसे ही रोहित बाबू के साथ है। तो रोहित जी, आप ये बताइए कि अब आपका अब मतलब कि आगे का क्या प्लान है, मतलब अब आप अब आप कौन कौन कंटेंट तैयार करने वाले हैं और कौन किस चीज़ से टेक, जो आप टेक रिलेटेड वीडियोस बनाते हैं तो उसमें क्या क्या टेक वीडियोस हैं?
मैं उसमें बनाता हूँ जो जितना बिहार से जितना भी योजना होती है जुड़ी हुई, मैं उसको लाता हूँ और सबसे ज़्यादा मैं बिहार बेरोजगारी भत्ता से रिलेटेड वीडियो लाता हूँ। जो भी आपका मैसेज कैसे करे, उसका फॉर्म फिलअप कैसे करे, वो सब मैं मैं बनाता हूँ वीडियो और वो मुझे अच्छा रिस्पॉन्स उससे मिल रहा है फ़िलहाल अभी।
अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है, मतलब जो भी बेरोजगारी भत्ता है प्रधानमंत्री साथ से योजना के तहत ही आता है।
जी जी जी।
बहुत जो बहुत सारे जो लोग हैं बेरोजगार युवा या लड़कियाँ, उनको बहुत सारी चीज़ें समझ में नहीं आती। मतलब आपने आपके दिमाग में यही चीज़ आया, कब आया कि मुझे ये ये चीज़ बनानी चाहिए? आपको वो कौन सा ऐसा वीडियो है जो वायरल हुआ सबसे अधिक?
सबसे अधिक मैं आपको ये बता दूँ, मैं प्रधान जो वो आपको बता रहा था बिहार बेरोजगारी भत्ता का, वो मैं अप्लाई किया। अप्लाई करने के बाद मैं वहाँ पे जो पूछा कि इसको सर मैसेज कैसे करना है, उन्होंने बता दिया कि इस पर एक नंबर है, आप नंबर पे इस पर जाकर मैसेज कर दीजिएगा। तो क्या हुआ, मैं मैसेज करा था तो this mobile number is not registered करके ऐसे कोई मैसेज आ रहा था, ठीक है। तो मैंने क्या किया कि उसको कस्टमर केयर से बात किया और उसको मैंने मेरा मैसेज किया तो मेरा मैसेज सक्सेसफुल हो गया। तो मैंने यूट्यूब पे ऐसे बहुत सारे वीडियो देखा, मैं बहुत परेशान था। तो मैं सोचा क्यों ना इसी टॉपिक पर मैं वीडियो बनाऊँ और वो टॉपिक पर मैं वीडियो बनाया और मेरा वीडियो थोड़ा थोड़ा वीडियो वायरल होने लगा तो अच्छा सब्सक्राइबर गेन हुआ। उसके बाद अच्छा अभी रिस्पॉन्स मिल रहा है बिहार बेरोजगारी भत्ता पर।
अभी एक चीज़ समस्या आ रही है जो बेरोजगारी भत्ता है, कोई अभी तीन चार महीने से बहुत सारे लड़के मैसेज कर रहे हैं, बीच में मैसेज एक्सेप्ट नहीं कर रहा था, मैसेज नहीं जा रहा था, मतलब मैसेज जा ही नहीं रहा था, बहुत से लड़के भी परेशान थे, लेकिन लेट से मैसेज जा रहा था, लेकिन अभी तक देखा जाए पेमेंट नहीं हुआ है, बहुत सारे बच्चे परेशान हैं।
जी जी, मैं आपको बता दूँ, एक तारीख से लेके जो फर्स्ट जनवरी 2021 का एक तारीख से लेके उसके बाद सात तारीख तक कोई भी मैसेज नहीं गया। उसके बाद मैं क्या किया, कस्टमर केयर से बात किया तो वो लोग बोले कि सर आप लोग परेशान मत होइए, आपका मैसेज एक से लेके जो सात तक डिस्टर्ब हुआ है, अभी फ़िलहाल वो जो इलेक्शन चल रहा था ना, उसी में ये लोग अभी बिजी थे। उसके बाद अभी क्या हुआ कि आठ तारीख से मैसेज सक्सेसफुल हो गया है, मैंने वीडियो बना दिया, अब सबका मैसेज सक्सेसफुल हो रहा है। और जो रही जो बात अभी आपने बोला कि पेमेंट नहीं आ रहा है, तो मैंने कस्टमर से बात किया तो वो लोग बोले कि सर वो जो अभी जो लोग का पेमेंट आया है उसके बाद आठवां आठवां महीना से लेकर अभी तक किसी का पेमेंट नहीं आया है, सबका पेमेंट प्रोसेस में है, तो सबका पेमेंट एक ही साथ ऐड करके आएगा, वो लोग बोले हैं।
मतलब सबका पेमेंट ऐड करके आया। कोई कोई बच्चे बोलते हैं कि एक महीना का नहीं आया, अ, मतलब मैंने तीन महीना अप्लाई किया जिसमें एक महीना काट लिया, दो महीना का दिया है, तो ये सारी समस्या कहाँ आती है?
जी जी।
मैंने उन लोगों से बात किया, ठीक है, मैं उससे बात किया और मैं कॉल रिकॉर्ड किया हूँ कल का, कस्टमर से बात करके मैं उसको दो से तीन दिन में अपलोड करने वाला हूँ।
दो से तीन दिन में अपलोड करने वाले हैं।
जी जी।
मतलब ये बताइए जो बेरोजगारी भत्ता है तो इसमें ये बताइए कि इसमें एज कितना अलाउड है, मतलब कौन जो लड़के या लड़की हैं वो कितने एज वाले लड़के अप्लाई कर सकते हैं, बेरोजगार बेरोजगारी भत्ता का तो पैसा प्राप्त कर सकते हैं?
आप तो ये सही बात बोले, उसमें आपका मैक्सिमम एज बीस से पच्चीस होना चाहिए, ठीक है, और पच्चीस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और उसके बाद आपका जो क्वालिफिकेशन होना चाहिए ट्वेल्थ पास होना चाहिए, आप उसमें ग्रेजुएशन नहीं हो, ठीक है। तो आपका लड़का हो या लड़की अप्लाई करेगा तो आपको मैसेज करेगा, उसके बाद आपको पैसा मिलना चालू हो जाएगा।
पैसा मिलना चाहिए। और भी मैं अगर मैं बात करूँ प्रधानमंत्री किसान निधि योजना, बहुत सारे टेक और से रिलेटेड जो भी फॉर्म फिलअप होती हैं तो क्या वो भी आप बनाते हैं?
जी जी। जी। जी, मैं बिल्कुल बिहार बेरोजगारी भत्ता हो गया, प्रधानमंत्री हो गया, बिहार का जितने भी कोई जो होता है, जो जो योजना आता है, जो जो अपडेट आता आता है, मैं अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से सबको बताता हूँ।
सबको आप लेटेस्ट अपडेट अपडेट बताते रहते हैं।
जी जी। जी।
तो ये बताइए कि प्रधानमंत्री निधि योजना वाला जो है तो आपको उस उसमें का जो वीडियो है वायरल हुआ?
जी, उसमें कभी कोई वायरल नहीं हुआ, लेकिन मैं वीडियो को बनाता हूँ, उसमें ज़्यादा व्यू नहीं जाता है, सौ डेढ़ सौ दो सौ ऐसे करके व्यू जाता है। लेकिन जो मैं आपको बता दूँ, बिहार बेरोजगारी भत्ता का जो how to send message Bihar बेरोजगारी भत्ता, ये आप सर्च करिएगा तो मेरा फर्स्ट वीडियो शो करता है। उसका व्यू है यानी साढ़े सात हज़ार व्यू है, अच्छा खासा लाइक है, कमेंट है, बहुत उसमें मुझे दुलार और प्यार मिला है।
शुरुआत में जब कोई भी कंटेंट क्रिएटर होता है, यूट्यूबर होता है, तो शुरुआत में जब वीडियोस बनाता है तो वीडियोस व्यूज़ व्यूज़ वगैरह नहीं जाती है, वो काफ़ी निराश होता है। कोई कोई यूट्यूबर होता है तो छोड़ देते हैं, लेकिन आपके मन में क्या लगा कि मुझे कंटिन्यू काम करना चाहिए, तब जाके आप इतना सफल हुए?
मैं टेक्निकल जो फारूक सर है उनको देख के इंस्पायर हुआ, ठीक है। और उसके बाद मैं अभी तक मेरे आप चैनल पर जाइएगा तो अट्ठा चौरासी वीडियो डाल दिया हूँ। मैं 2017 से काम कर रहा हूँ और डेली मतलब दो दिन तीन दिन पर ऐसे मैं लेटेस्ट जो अपडेट आता है उस पर मैं वीडियो बना के डालता हूँ।
आप एक यूट्यूबर है तो जो नए यूट्यूबर बनना चाहते हैं तो यूट्यूब का सफ़र क्या है? मतलब जो बच्चे चाहते हैं यूट्यूब यूट्यूबर बने, इसमें करियर कैसा है, इसमें पैसे कितने हैं। बहुत सारे पेरेंट्स को लगता है कि यूट्यूब का जो चैनल बेकार है, इसमें कोई लाइफ नहीं है। तो क्या लग, क्या आपको लगता है कि इसमें कोई फ्यूचर है?
जी, इसमें तो फ्यूचर बहुत अच्छा है आपका। तो सबसे पहले फेस वैल्यू हो जाएगा, आप जहाँ भी जाइएगा आपको बहुत मतलब इज्जत मिलेगा, मैं आपको बता दूँ। और उसके बाद इसमें पैसा का जो बात आया तो पैसा तो इसमें अनंत पैसा है। अगर आपका चैनल मोनेटाइज होता है तो आपको बहुत अच्छा खासा इनकम होता है, इसका कोई लिमिट नहीं, कोई महीना में बीस हज़ार, तीस हज़ार, पचास हज़ार ऐसे मिलता है पैसा, उसको कोई दिक्कत नहीं है आपको।
रोहित जी बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों जैसे कि देख रहे थे आज हमारे साथ मौजूद थे छोटू बाबू रोहित जी, जो टेक से रिलेटेड वीडियोस बनाते हैं। हम आप अपने चैनल में लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप इनके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियोस ज़रूर देखिएगा, क्योंकि स्पेशली ये स्टूडेंट सबके लिए है, क्योंकि जो भी स्टूडेंट अभी मैट्रिक का परीक्षा पास किए हैं, बहुत सारे उनको प्रॉब्लम्स आती हैं कि मैं कैसे बेरोजगारी भत्ता पर दूसरे के थ्रू जाकर डिपेंडेबल होकर वो पूछते हैं, लेकिन पता नहीं चलता है। बहुत सारे लोग जाते हैं डी डी आर सी सी में, लेकिन उनको सही तौर पर वहाँ पर सूचना प्राप्त नहीं हो पाती है, जिस वजह से रोहित बाबू एक टेक से रिलेटेड वीडियोस बनाते हैं। आप ज़रूर उनको देखें, सपोर्ट करें और ये वीडियो वीडियोज़ अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो सब्सक्राइब करें।